यह कहानी सन 1969 की है जब मुंबई बॉम्बे हुआ करता था और गुजरात और महाराष्ट्र दोनों बॉम्बे प्रसिडेंसी का हिस्सा थे अंग्रेजों को गए 12 साल हो गए थे लेकिन उनका असर अब भी पुर्जोर था नशाबंदी सिर्थ कहने को थी क्योंकि शराब पीने या पिलाने वालों की कोई कमी नहीं थी मुकद्मों का फैसला तब जज की बजाये जूरी किया करती थी और राज कपूर की फिल्म अनाडी ने धूम मचा रखती थी कि उन दिनों भारतिय नौ सेना का दवदवा हिंद महासागर क्षत्र में तेजी से बढ़ रहा था Sir, signal from fleet headquarters कर तक दुदिआ दिफॉर्ट हूआ सौरर्ट सिगनल अुछी हैट्वाटर्टथ स्वर्णड्ट लंश कर दो स्वर्णड्ट लाइड हैट्थॉर्ट सौर्ट श नियुट्र लिडेड़्टो्ट सिंवन फिलेड़्ट टीञ्ट थे ख़िट्ट लाइड़ंवे काप्टन? सब अरुस्टन अरुस्टन ुष्टन शुष्टन अरुस्टन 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 MAVIGATING OFFICER Sir MAINTAIN THIS ROUTE TO BOMBAY Chief Saab, Machine Guns to Stand Up Aye Aye sir Do you hear that? Do you hear that? This is the XO speaking आपारी अच्रावे बाटकॉलावा था उपनाफर के तुक ऑल्पिए, प्रोफ नौनी दिए, प्रीमाने डीया है उजिए ओर टा बाटे जैस्टीज़ के साफरी पर मेंपजूनी आपकॉल प्रेटावल सिथे आपकॉलावारि उपनाबिए है। मिम साब विकरम साब की गाड़ी आ गए कि कुछ मत बूला संथ्या सिंथ्या सिंथ्या सिंथ्याल एफ घ्राइयू में साब बाहर गई है साब कब कल कल दो पैर थैंक यू हलो प्रीथी रूस्तम अ हाई रूसी कब आए बस अबी सिंद्य को फोन देना प्लीज सिंद्या तो यह नहीं है इन फैक्ट मुझे तो कई दिनों से नहीं मिली अब ओक्यों बट करु़ प्रूस्तों कर रूस्तों कर दो चापय से तो का रकल तक बाद हम ड़ा टूस्तों गप्रोपक्श्ण वपक्ष्ण यह वह सुशब है कर प्रूस्तों झाल झाल मेरी प्यारी सिंथिया, तुम्हारे जैसी औरत लाखों में एक है, मैं तुम्हारी खुबसूरती की बहुत कदर करता हूँ, तुम्हारे साथ बिताई हुई उस रात की यादे, मुझे सोने नहीं देती, तुम्हारा और सिर्फ तुम्हारा, अलो, बाणा भाई, कमांडर रुस्ताम पावरी बोलो, विकरम को देना, लेकिन, कमांडर साहिब, बाबा तो घर पे नहीं है, अलो, बाई! I'll miss you, Lucy रहने दो, जन्ना भाई हाँ हाथों में तेरा हाथ हो और सफर पे तेरा साथ हो आखों में डालकर आखे पिन कहे ही सारी बात हो खुश्बू तुमारी जुल्फों की अब तक बसी है सांसों में महग जाती है रूह मेरी जब आती हो तुम बाहों में तुने आखों से जो कह दी थी वो बात कैसे भूलूंगा तेरे संग में जो गुजरी थी वो रात कैसे भूलूंगा तोमारा और सर्फ तुमारा वीकरा रुषी, जो झाल गला है झाल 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 खर लार कर दो अगर ब हुआ है करना उपलाएग को भाजवा हम अचारी सुपर्डा कर सेचे डिएक भाज़ सेतियर नियुकिताई जाज़तार दॉपिए अचीछ सेल्गे कर दो पता प्राइटर प्राइब। सब गुद मॉर्निंग सर गुद मॉर्निंग रोजी विक्रम है विक्रम सर तो आई नहीं है अभी तक अब बैठी ना मैं आपके लिए चाह या कॉफी मंगवा देती हुआ नो थैंक यह यह लुकिंग गॉजियस तोड़े थैंक्स बाइ कैसे यह बाना भाई कैसे यह बाई कैसे साहिब कुछ बोला क्या नहीं साहिब जैन साहिब सच बताओ कल रात ड्यूटी के वक्त कहां थे तुम लोग कसम से सर कर रात को जीप लेके पेट्रोलिंग में निकले और टायर पंक्चर हो गया बहुत ढूंडने के बाद एक दुकान मिली उदर पंक्चर बनाया इत्फाक तो नहीं हो सकता तुम लोग वही जीप लेके निकले जिसका वाइरलेस खराब है और फिर उसका टायर भी पंक्चर हो गया और अब तुम दो ड्यूटी खतम होने के वक्त वापिस आ रहें साब आपसे जूट थोड़ा ही बूलेंगे चलो तुम्हारी बात मान लेते हैं एक काम करो चारो एक रिपोर्ट बराओ बहुत लंबी चावडी रिपोर्ट नहीं लिखने हैं सिर्फ इतना लिख दो कौन सा टायर पंक्चर हुआ था आपस में कंसल्ट किये बगैर कि माफ करना साब कल ज्यादा काम नहीं था तो अब लोग चोपड़ी पे तफ्री कर रहे थे बाटेल सार चारों की साथ दिन की तनखा कट पर सब आउट कि बॉंबे स्यादी के सबसे काविल अफसर को तुना लगाने की एक और नाकामियाब कोशिश यह मेरे आखरी से नेचर हैं जी कल से चुट्टी वे जा रहा हूं फिर पंदर देना रहा हैं मैं कमांडर रुस्तम पावरी इंडियन नेवी मेरे हाथों से विक्रम मखीजा का खून हो गया है और मैं सेरेंडर करना चाहता हूं एक और मैं प्रूसुप क्ट loafर जे वेंसीता मैं एक रह स्लीका प्यावरों सेथा है व होत्त प्रवाल गयार प्रवादे करन दिया हुआ वन्यादय। अदो बार प्रवादे श्रवाल स्वादे वीजिश जवाल प्रवादे विया हुआ माडम कर दो से जब दो क्या हुआ है who the hell is in charge here Vincent Lobo investigating officer रूसम पावरी ने मेरे भाई को मारा है, आप उसे अभी ही गिरिफसार कीजिए कमांडर पावरी ने आदा घंटा पेले खोगी पुली स्टेशन में सरेंडर किया है तो आप यहां क्या कर रहे हैं, गो दे इन तेरों के ठेम मादम, मुझे क्या करना है? मुझे आप से जाने की दरूओत नहीं है क्या तुम अंदाज़ भी है कि तुम किस से बात कर रहे हो? और जो मरा है वो कौन है? मेरी पाच बहुत उपर तक है तो बेस्ट यु ज़िस्ट आप से जाने की जरूओत नहीं है यु विल दो आप से जाए इस अप्राइब और उप्राइब अविदेंस ज़िस रचाए उप आप अए नहीं है चलिए मेडम कि अधिर अधिर विट थी मुटर्राभी नथिते तो हां बोलो एरिश साब मैं हूं तुकराम हां तुक्या बोल सूखबर साब वो इंपरेल मोटर वाली एक लिक्रम मखीजा का मडर हो गया है सुबाद करेच किस ने मारा वही तो पचास रुबे की खबर है उसे मानने वाला कोई नेवी का बहुत बड़ आपसर है क्या नाम हो इसका कमांडर उस्तंपावरी है आवरी कि एटो क्या तेर को पचास नहीं सो डेगा पर ये खबर किसी और अगबार को मट देना समझे आप आप भी फिग रही है सब हुड़ाई जी तमारी महरवानी अब मेरे ये जिन वापस आएंगे गोदी में आग तीन सो लोग राख वारादा कॉपी भी की आस्मान से सोना बरसा शंत्रादा कॉपी भी की ट्रेन आक्सिजेंट चार सर लोग बारे गए तेरा हजार पात सो काफिज भी की अरे कहां मरी गेल हो अरे प्रिंटिक बान करा हम ना जी लेकिन सर प्रेस रोल हो रही है नुकसर हो जाएगा अरे गेल सब पात वो सब छोड़नी ऐसी खबर मिली है कि तुम लोगों का पिछले तीन महीने का पगा कि बिच्छ खब पुडिश मुण था खबढ़ीर मुण मुग्न शोर्प छिकश सर पात सी नुकसर है काप इसस स्क भाई शाएगा थोर्मौ पीडली सको मुझे लेडि़ बाहर आंतिज़कर जातेशन eh goud प्रेड़ करें झाल है कि यह तो एक दिन होना ही था क्या मतलब सरिये विक्रम मगिया करेक्टर बारे में तो आपको मालूम ही होगा साला अपने आपको कामदेर की छड़ी ओला समस्ता था लेकिन एक बाद मेरी समाझ भी आई कि एक कमांडर की बीवी ऐसे हागी चरकनों कैसे बढ़ गई गिवा अगा इड़ा अधिर कर एच इस कर दूद कि अधार अगार विक्रम याने ठाच में प्रक बूस्य को ओलिए लाजरो ने किसको ओलिमारी चार अध्य एलो संब्सक्षाव जल्दी गज़िगर पज़ा माँ आपकी वीविये तैलि जडी जाए चार अध्य दूदी में आपके लिए सिंधी कम्यूनिटी का बहुत ही इंपॉर्टन्ट मेंबर था आइ गैरंट यू रुस्तम्स कन्विक्षिन और इसका क्या करें तेबलोईड है जिस इग्नॉर इट यह रद्धी पेपर यह इसके दिवालीया मालिक को कोई भी सीरिश्ली नहीं लेता यह नोबडी मेरा जेजे साफ के साथ एपार्टमेंट है यह जो सर् जुट मॉर्णिव साइब बोले रच, सू काम पढ़ियो आपने रुष्टम पावरी का टो सुना होगा मक्हीजा था है डिट कमें पस रुष्टम का सुनके मुझे अफसोस हुआ मैं उससे एक दो बार मिला हूँ नाइस पड़ जेजे साब ये केस लक्षमन खांगानी के पास क्यों गया है क्यों? अभी ये टवाक्त हो नियो सकता है ना की मखीजा और खांगानी डोने संदिये ना प्रीटि मक्हीजा इस यूजिए रिंशलेंस अब प्रीटि में टूइण देयर अच आपरा पारसी ने मदद कर वी जाये ना तुमने इंडिविजियल्स कोई नहीं अपने रिलिजिन को भी नहीं चोड़ा आपने इस अखबार की कॉपीज बेचने के लिए साफ साफ बोल सूजो येच साब मैं चाहता हूँ के हम मैं मैं आप रुष्टम के लिए एक अच्छा लॉयर रोके क्यों? जेजे साब ये खांगानी बहुत चालूच है और रुष्टम को अपने बजाव के लिए एक फैर चास तो मिलना जाहिए ना सर ने आप बेशब मुझे गाली रिट हो पर आप ये जानते हो के रुष्टम दिद दे राइट दे राइट दे राइट थेजा थेजा के लिए रॉग जान फैर आप टेक्सी बाड़ा दिया चल शुरू कर बहुत मेरवानी जेजे साव एरच मैं रोज सुबह उठकर सारे अख़बार पड़ता हूँ रुस्तम के लिए लोगों में सिंपथी कम नहीं होनी चाहिए जूरी सबसे लास्ट में डिसाइड करती है पहले पब्लिक डिसाइड करती है जी जादू तोना करके ओर्तों को अपना शिकर वनादा था आज कमांडर की कोट में पेशी करना करते हैं बार्टे प्रेट, प्रेट बार्टे बार्टे प्रेट करने नाइन, जै तो बार्टे करने लिए अगज रहें दोड है आपकार चैना है Ihure एंडियन नेवी के तरफ से अप्रकाइंड उंट्रीओ सिर्सेरpielt ि लॉट्inder इल्द में लटीनन कमांडर पूजारी नेवल लॉटmarktर से मैं लॉट्स्तक नेवल कषिडी मे रखा जाए उन्ट कर आउड लॉट्स 不要शेहर की देकर ने ठीकिल सुंगा थीक नहीं होगा। प्रिटी मखीजा। एसने बेरे भाई को मारा है। प्रिटी आप काउन? मैं विक्रम अखीजा की वहन। ट्रीती मखीजा। आपके भाई की मौत का मुझे अफ्सोस है मिसमकीजा। लकिन अगली बार अगर आपने मेरी कोर्ट की प्रोसीडिंग्स इंटरप्टी ता आप विल होल्ड यू इन कंटेंट। सट डाउन। प्रिटी। सिट डाउन। सट डाउन। अगली नेवी इस विलिग तो गिव था उन्टेकिंग्स अफिसरे नन मैलाओ एक्क्जू मी मैलाओ मैं पुलस के स्टी में रहना चाहता हूं मुझे मेरे रैंक की अचीओमेंट्स की वज़से कोई स्पेशल ट्रीटमेंन ही चाहिए एक्क्टैन सी पीचरियान मैं लॉड अगर आप इजाज़त दें तो क्या मैं एक मिनिट कमांडर पावरी से बात कर सकता हूं पुरस्तम नेवी तुम्हारे सपोर्ट में है तुम्हें आफिसर्स में रखा जाएगा और वहां तुम्हारे पास सारी सुवधाय होंगी सर मैं पुलिस केस्टेडी में ही रहना चाहूंगा ये डिरेक्ट ओर्डर्स हैं I refuse अपने इस रवाय का अचाम जानते हो मैं लॉर्ड मैं अदालत से रिक्वेस्ट करूंगा कि मुझे पुलिस केस्टेडी में ही रखा जाए प्लीज ज्युक्त ज्युक्त सर मेरी इंवडिगेशन अवी चल रही है अब जल से जल चाह्ड शीट वाइल करिये यस सर पादालत कमांडर पावरी को साथ दिन की पुलिस कस्टेडी देती है कमांडर और विक्रम में क्या संब्द थे वो दोस्त थे इन फाक्ट रुस्तम, विक्रम, सिंथी और मैं हम सब एकी सरकल में थे दोस्त थे मिस्सिस पावरी और विक्रम मकीजा यह दोनो नस्दीक कबार वो पहले सब साथ मिलते थे साब में साब विक्रम प्रिती जब साब लंदन चले गए तो यह तीनो साथ में मिलते थे तभी मुझे लगा कुछ तो गड़बड है तो यह दोनो मिलने लगे रहे रहे रहा है कहां मिलते थे लोग मेडम कहां मिलते थे हर जगर है अपलेक में प्राइविट में साब मैडम तो खर पे ही आती थे आपको ये बात गलत नहीं लगती थी, हम? इसमें गलत क्या? सिंथ्या को ये बच्ची नहीं थी उसको मेरा भाई पसंद था Haven't you heard the term consenting adults? फिर? फिर क्या हुआ? फिर क्या साब? उनोंने चिथिया पड़ी और गुस्या में अपनी पोटो वाली फ्रेम तोड़ दी कितने वजे की बात है सर, सुबह तक्रीबन पहुने नौ बजे है फिर आगे क्या हुआ? क्मांडर साबेट सौल राइट कहेंके चले गए लंडन क्मांडर पावरी क्मांडर पावरी लंडन क्यों गय थे? उनने वाओ अफिशल ड्यूटी पर भेजा गया था मिस्स पावरी विक्रम मखीजा को आप कितना पसंद करती थी किन आ लीफ प्लीज? आम वरी तायद साइब क्मांडर को काई को पगाड करके हुए एक और मेडल देके छोड़ेना चाहिए कमांडर साब अलवेल, कोई तक्लीफ तो नहीं जी बिलकुल नहीं और थैंक यू फॉ लू अगर आपका इतराज नहीं तो आपसे कुछ सवाल पूछना चाहता हूँ आपकी जाती जिनकी के बारे में अगर आप जवाब नहीं देना चाहें तो कोई बारे में पूचिए थैंक यूच़् रुच्छ लूच्छ नहीं इनिका है। प्लेजर तुमीची जिसका नहीं। मेरा भी है। यह शी इस। वाइव बूरिफुल सिस्टर। हाई। हाई। प्रीटी मकीचा। मै वाइफ, सिंथिया। हाई। हाई। महफिलमे जिनके आने से रोशन हुए चराग सजदे में उनके जुग गया। खुद देखो आपकाव। भई इसका मिजाज खुबसूरो तॉरतों के सौबत मे आते ही शायराना हो जाता है। स्क्यूसम। विक्रम। यस। मिस्ट अंडिसन समीरिंग समास। विक्रम। विक्रम। स्क्यूसम। विक्रम। स्क्यूसम। सबस्ता भाई। मैं बाई। सर कौन है यह? यह जोरी शिवल्स रुस्तम, जोड़ी लाएड़ी रुस्तम। का ङिविल्स अवरी अमरिकन कंप्नी साइए निदीन रिपसंतिटिव यह जबता है। पूच्छ पीजूड है। तो दिन के बाद हम ऐसी काई पार्टीज में मिलें and we became very good friends sir DCB साइब कपोने कमांडर आप लंडन किसलिये गए थे ओ ऐसे यानि अफिशल सीक्रेट साइब के तहद I cannot share those details with anyone I'm sorry no it's okay हमारे पास कोई और लीगल रिकोर्स है not advisable sir पर sir कमांडर पावरी यहां रहे या वहां क्या फरक पड़ता है I need those documents shared in at any cost अगर वो पेबस किसी के हाथ लगे तो we'll be in deep trouble उसके घर पे बेजो किसी को सुराब खानवाला, senior advocate I've come here to help you my son मैंने तुम्हारा केस लड़ने का फैसरा कर लिया इतने बड़ी गल्ती कैसे की सुराब भई It's an open and shut case मेरे हाथों से विक्रम का खून हुआ and I admit it ये बात किसी और से मत कहना वरना भगवान तो क्या मैं कोई तुम्हारी मदद नहीं कर सकता रुस्टम मेरे sources से पता चला है कि सिंथिया हाथ से के पहले विक्रम के साथ थी और मैं अपने अखबार के जरीए सब कुछ पब्लिक को बताँँगा मुझे बचाने के चकर में आप लोग मेरी पतनी की खुले आम बेज़ती करने पे उतरेंगे थैंक्स बटनो थैंक्स प्लीज सर प्लीज प्लीज रुस्तम अपने बचाव के लिए वकीर लखने से इंकार कर रहा है क्योंकि उप नहीं चाहता है कि तुम्हारी पब्लिक में बड़नामी हो प्लीज आप क्या तुम्हारी को अजाद देखना चाहती हो मुझे इस बात से कोई तक्लीफ नहीं है कि कोई मेरी बारी में क्या उपिनियन रखता है लेकिन है लेकिन आप और इसे को आजाद देखने के लिए कुछ भी करने को तैयार हूँ हमें कुछ भी करने की जरूरत नहीं परेगी बस थोड़ा कुछ से ही काम चल जाएगा परेगी अश्याओ कर दो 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 आम सोरी मैं वो आज भी आपसे मिलना नहीं चाहते मुझे इन से मिलना ही होगा इस वरी इंपॉर्टन्ट ओ मैडम इधर के कुछ कायदे कानून थे अगर व आपसे नहीं मिलना थाता तो आप क्यू क्या आप उन तक मेरा एक मेसिज पहुचा सकते हैं कमंडर साब यह आपकी बीवी ने भेज़ा है जाए यह आपकी और रे अप्राइब जारूसी और दो में है कुछ तुम आजा है अग्सार फेकार एक तो मैं तंगर के जार में जो जो सकत मैं अपाथ करूं है अस सारी वे तैस जो लोगा करो नभी बाइब इना उटकरो मैं बाइब बाइब आएब लोगावकार कर दो सारी दो किसी अपाथ करो I can't take your silence anymore I come so up again I'm so sorry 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 Take care I'm so sorry Vikram I'm really sorry But I want to leave I don't know anyone Don't be silly This is your party Oh come on The most gorgeous woman on this planet Doesn't really need to care about it, right? Um, but... Okay Just give it ten minutes If you're still uncomfortable Shale jana May I? Please? Okay Ladies and gentlemen Here she is The birthday girl, Cynthia Let's hear it for her Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday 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 कर दो कोई भी मॉकाने छोड़ता था मेरे थारीष करने का ये मेरे करीबाने का नून can you close your eyes for a moment please Cynthia trust me many many happy returns of the day I can't accept this क्यों पसंद नहीं आया कि यह बहुत स्यादा था yes क्या क्या अब कहां तुमें एक्सेप करने में दिककत हुरी थी मुझे तुमारी दिककत से दिककत हुरी थी अब इतनी बेकार सी चीज़ के लिए हम लोग अपना वक्यों बरबाद करें तुम पागल हो एक्तम बेकार नहीं थी अब जाओ उसे डूंडो डूंड लूंगा तो पहन लोगी हाँ पहन लूगी हाँ पहन लूगी जब पृती कुछ अपतों तक वापस ने लोटी तब विक्रमी मुझे टिनर्स पे और पार्टीस पे इंवाइट किया करता था हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ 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 है ही और एक तिन चिब विक्रम ने उसकी बंगलो पे अखेली थे अफंब्स का श्राइआ है लगताब भी मुसम भसातो ने वाले हैं एफ और यू एफ यू सित्या अरे रुको यू अरो दूर यू थाँ यू एफ यू रखके चलो अजे रखके बीडार्ट वोन करें औक अब आओ लंठसर लाँ पेक बीड़िडर्ट अब को, अब कि अउन्स लाखर अब भीडर्ट अब बीडर्ट अब का अब आः पीडर्ट अब आखर अऑम झाल झाल प्लीस कम प्लीस कम प्लीस कम प्लीस कम सिंथिया, हमने कुछ कल अपने किया प्लीस कम मैं बहुत हथ थे कि तु बेरी बात नहीं माँ रहे हो प्लीस कम कमाल, कल तक कमांडर अपनी बीबी से मिलना नी चाह रहा था, अभी एक गंटे से उपर हो गया है, पता नहीं दोनों में क्या खिजड़ी पक रही है, आकिर ऐसा लिखा क्या चिक्ति में, यही कि चाकू की नोक पे जबरदस्ती दो आदमी घुसा है और पूरे घर की तलाशी कर दो, क्या अभी, आपको कैसे मालो, तो हमको काई को नग बताया है, तो हमको काई को थार चक्कर क्या है? कुछ ले गये बुलो, कुछ लेही, कुछ रुट रहे हैं जो शायद प्लाने डोंट वरी जो में कहता हूं ते अंसा सुनू गददमिट कहां छुपाय होंगे क्या था तुमने कहा था इस अपर बंदु जाएगा अपर तो बंद नहीं हो रहा है उल्टावस का अपर मिलना मुश्किल हो रहा है एंड सिंथिया का स्टेट्वन पढ़ा एट वुमन लक्षमन इस अखबार के वज़े से पब्लिक का फोकस मेरे भाई की मर्डर से हटके रुस्तम की इमानदारी बजा रहा है उसकी ये इमानदारी ही हमारा काम आसान करेगी प्रीटी रुस्तम कट घरे में खड़े होकर ये कुबूल करेगा कि खून उसने किया है मैटर क्लोजड रिलाक्स प्रीटी टेक शीट कमांडर पावरी आप कोई वकील रखना नहीं चाहते है ये स्याहानर आप पर सेक्शन 302 के तहत विक्रम मखिजा की हत्या का आरोप है क्या आपको अपना गुना कुबूल है जी नहीं माइ लोड आई प्लीड नॉट किल्टी और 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 टायल 25 मैं से शुरू होगी आप अपना किस खुद लड़ेंगे जी हाँ माइ लोड रिमेंबर दिस कमांडर पावरी अगर इस अदालत में आप दोशी पाए गए तो वकील ना होने की वज़े से आप अपील नहीं कर पाएंगे माइ लोड मैं आज यहां लिखित अंडर्टेकिंग देता हूँ कि अगर इस अदालत में मुझे दोशी पाए तो मैं उपर की अदालत में अपील ही नहीं करूंगा क्या कमंडर साथ अकेले केले ही तब तो हमेशा आपी जीतेंगे आए पैली शाल आप चलिए पहली चाल तो आप बहुत पहले ही चल चुके हैं कर आपकार विक्रम के बीच भीजन्स रिलेशन थे फॉजी हूँ बिजनसमन नहीं जब विक्रम ने मैसिस पावरी को इतनी महंगी गारी तो आपने इतराज क्यों नहीं किया यह सोचा था पर उसे टोकना ठीक नहीं समझा और दूसरी तरफ दोस्ती ने शक करने नहीं दिया ट्रस्ट कैन बी अ वेरी वेरी फानी तिंग हो सकता है उस वक्त आपके इतरास ना करने की वज़े से विक्रम की हिम्मत बढ़ी हो बिलकुल हो सकता है कमाने साब आपकी शादी के बाद मिस्स पावरी के अलावा आपके किसी और और अससे सम्मझ रहें क्या जी नहीं कमाने साब आपके सब ही पुर्जे तो सलामत है ना लोबो साब अगर असली मर्दानगी इसमे है कि कोई अपनी बीवी के होते दूसरी औरत के साथ आश करे तो आपका शक वाजब है चेक चेक मेंट मान गए कमानडर तुम्हारे फ्यूचर को लेके बहुत चिंते तो क्या देखो रुस्तम को नीवी से निकालने का फैसला हो चुका है शायद वो तुम्हे डिवोस भी देदेगा और अब बिचरा विक्रम भी नी रहा sad you know it's very difficult for a single woman to survive without any support please मेरे पास एक रास्ता है जिसे तुम्हे जिन्दगी भर पैसों की कमें नहीं होगी सुरना चाहोगी सरूर रुस्तम के पास हमारे कुछ एक्स्ट्रीमली इंपॉर्टन और क्लासिफाइड डुकुमेंट्स हैं जो हमें चाहिए but he's acting kinda strange these days look Cynthia we're willing to give you 10 lakh of rupees for this 10 lakhs? 10 lakhs admiral Carbeth माफ कीजेगा मुझे अब आप लोगों के फ्यूचर के बाड़े में बहुत चिंता हो रही है रुस्तम ने मुझे पहले ही आगा कर दिया था जो मैं कहता हूँ से द्यान से सुरू जल्दी एड्मिरल कामत तुमसे मिलेंगे और तुमसे कहेंगे कि मेरे पास कुछ इंपॉर्टन डॉकुमेंट्स है और उसे हासल करने के लिए बहुत सारे पैसे भी ओफर करेंगे और जब ऐसा कहेंगे तो तुम उन्हें ये लिफाफा दे दे ले इसी मैड हम पांच करोड का से लाएंगे पिक्रम मकीजा के हिस्सा पाच करोड था वो अब इस स्विस अकाउंट में ट्रांसफर हो जाने चाहिए और ऐसा मैंने नहीं किया तो तो रुसी ने आपको बताने को कहा है कि एसा ना करने का नतीजा आप बहतर जानते हो प्रिषभक्ति की आड में तो अपनी देश्भक्ति की आड में यह ज़ अप्रिश्ट्र बलॉड बलाड़ी ब्लाड़ी ब्लाइक मिली ऑपचुनिस्ट रए लगिन वो इन पैसों का क्रेगा क्या क्योंकि जह तक मैं समझता हो कम से कम 14 साल तक वो उकता सूरज नहीं देखने वाला है So you tell me तुब नहीं हो जाएगी Thank you very much for the evening कुछ तो है जय पकड में नहीं आरा है यह बटुव में क्या है लिखा नहीं यह इन्वेंट्री तो पाटिल सामे लिए थी ना तुब क्या यह स्टेट्मेंट की फाइल देखके बता 27 एप्रिल को कमांडर कितने बजे कहां था आठ पंदर को कमांडर अपने घर्से चला आठ पैटारीस बड़ जहाज पर था दस बजे इंपरियल मोटर और दस वीच पर विकम्टुब जहाज से इंपरियल मोटर्स जाने में कितना टाम लगता बाजू में तो है गाडी में दस में तो फिर कमांडर पॉने नौ से दस बजे की बीच का था मैंदम यहीर मैं यहीर में पोटो देख थे पहचान गयी थी श्नेवी ओफिसर ने दिल्ली एक लाइटनिंग ट्रंक ओल किया था प्लीज को नबर साथ पर चले जाए इन धू कभी कभी चेंज पूरा नहीं होता है तो हम पैसों के बदले में स्टांप्स दे देते हैं और ये सांप्स चुकी पिछले हफते ही लांच हुए थे इसलिए मुझे क्लियर ली याद है मैंदम जरा वो दिली वाला फोर नंबर बोली है जी सर थी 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 फार सिक सिरो थैंक्यू मैंदम एंक्यू आज आप सब पे एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है जिसे आप सब को निष्ठा एवं इमानदारी के साथ निभाना है आरोपी कमांडर रुस्तम पावरी पर विक्रम मकीजा की हत्या का आरोप है दोनों पक्षों के वकील आपके सामने अपने सबूत गवा और दलीलें रखेंगे और आपको उसे सुनने के बाद समझने के बाद अपना फैसला सुनाना है क्या है रच बिली मोरिया अदालत में हाजर हैं जी यह से और आपने अपने इस अख़बार में लिखा है क्या फॉजी को न्याए मिलेगा क्या आप इस बात से इंकार करते हो नहीं जा सब आप जानते हैं कि एक पब्लिक प्लेटफरम पर ये सवाल पूछ कर आप अदालत की तोहीं कर रहे हैं नहीं मैंने तो सिर्फ एक सवाल किया था यूर आउनर लाइन के एंड पर क्वेस्चन मार्क डाल देने से एक स्टेटमेंट क्वेस्चन के साथ साथ ऐलिकेशन भी बन जाता है आपके सवाल ने अदालत की काबिलियत पर शक किया और इसीलिए अदालत की कारवाई खतम होने तक आपको जेल में रखा जाएगा ले जाओ इन्हें है या ता में भी आउं तु भारेश है रहा है अब प्रोस्रेकुशन अपना ओपनिंग स्टेटमेंट देगा हमारे सम्विधान में कानून सब के लिए एक है चाहे वो कोई रईस जादा हो चाहे वो एक मामुली आदमी हो या कोई फौजी कमांडर रुस्तम पावरी आज हमारे सामने युनिफॉर्म में बैठे हैं जब खून करके उन्होंने अपने आपको सरिंडर किया था तब भी ये युनिफॉर्म में थे युनिफॉर्म का पूरा इस्तमाल कर रहे हैं वो लेकिन इस वर्दी के पीछे जो इनसान है उसकी कर्टूत को मद्दे नजर रखते हुए आपको फैसला सुनाना है रुस्तम पावरी ने 27 अपरेल की सुभह विक्रम मखीजा की तीन गोलिया मार कर हत्या की प्रोसिक्यूशन इस बात को बिना किसी शक्य साबित करेगा थैंक यु ताट्स अल युर अना डिफेंस यॉर ओपनिंग दियो जूरी मेरी यूनिफॉर्म मेरी आदत है मेरी बाकी अच्छी बुरी आदतों मेंसे एक जैसे कि सांस लेना अपने देश की रक्षा करना बेज़ज़क पने स्वार्थ अपना फर्ज ने भाना मैंने कोई खून नहीं किया यह बात आपके सामने मैं नहीं खुद प्रोसेकेशन साबित करेगा थैंक यू थैंक यू मन हमारे पहले गवा है डॉक्टर आशर जो सरकारी अस्पताल में पोस्ट मॉर्टम के इंचार्ज है मैं इश्वर को हाजर नाजर जानकर कहता हूँ कि जो भी कहूंगा सच कहूंगा और सच के सिवा कुछ नहीं कहूंगा डॉक्टर आशर क्या आप जूरी मेंबर्स को बताएंगे कि विकरम मखिजा की मौत किस कारण हुई थी उनके दिल में तीन गोलियां लगने के कारण थैंक यू डॉक्टर आशर जूरी मेमरान नोट करी कि विकरम मक्या की मौत दिल में टीन गोलियां लगने के कारण हुई थी No further questions, Your Honor Court, prosecution से request करती है क्यार बात repeat ना करें अदालत दूसरी बार भी उतना ही सुनती है जितना की पहली बार Sorry, Your Honor Defense, your witness, please No cross-examination, Your Honor Miss Rosie क्याप कमांडर पाओरी को जानती है हाँ, वो हमारे बास के दोस्ते और कई बार हमारे ओफिस आये है I see क्या सत्ताइस अपरेल को वो इंपीरिल मोटरस आये थे जी हाँ, वो करीब आने दस बज़े आये थे क्या आपको याद है, जब वो आपके ओफिस आये, तब उनके चेहरे पर क्या हावाओ थे अच्छी तरह याद है सर, वो बहुत गुज्से में थे ऐसा लग रहा था, जैसे इनके सर पर खून सवार था फिर उन्होंने आ के क्या खिया उन्होंने पूछा आप क्या विग्रम सर आफिस में है, फिर आपने क्या कहा, मैंने कहा, अब तक तो आई नहीं है, फिर मैंने पूछा, क्या आपको कोई अरजन काम है, उनका जवाब, उन्होंने कहा, नहीं, कोई अरजन काम नहीं है, मुझे सिर्फ उसे चान से मारना है, फिर उन्होंने क्या किया वो गुस्से में वहां से चले गए थांक यू कमांडर, यॉर विटनेस प्लीज मिस रोजी, मैं आपसे दर्ख्वास करूँगा कि आपने जो भी अब तक कहा है वो जूट है ऐसे आप जट साब और जूरी को बता दे कमांडर, पावरी, आप विटनेस ऐसा नहीं पूछ सकते हैं या आपको प्रूव करना है कि उन्होंने गलत कहा मैं लॉर्ड, एक लेड़ी को भरी अदालत में पबलिक के सामने गलत साबित करके मैं उनकी बेज़त ही नहीं करना चाहता कमांडर, पावरी, कुछ वक्त के लिए आप अपनी नेवी की तैजीब और प्रोटोकल भूल जाएए बस यूँ समझे कि आप एक एक बेशरम वकील हैं जो अपने विटनेस से कुछ भी पूछ सकता है जी मिस रोजी, क्या ये सच नहीं कि जब मैं उस दिन आपके आफिस में आया था तो आपने मुझे रिसेप्शन पर बैटने को कहा और चाय और कॉफी भी उफर की हाँ ये सच है तो क्या मिस रोजी मैं ये समझू कि आप उस हर शक्स को चाय और कॉफी उफर करती हैं जो गुस्से में रहता है जी नहीं लिकिन जब आपने कहा किया विक्रम सर को जान से मारने वाले हैं तो मैंने सोचा अगर आप चाहिया कॉफी पिएंगे तो आपका गुस्सा थंडा हो जाएगा मिस्स रोजी आपने उस दिन एक ग्रीन कलर का ब्लाउस पहना था और आपको आपकी खुबसूरती पर कॉंपलिमेंट भी दे रहा था इसंट इस ट्रेंग मिस्स रोजी अब्जेक्शन मेलोड वाट फ़र लीडिंग क्वेश्चन यहार अवर रूल्ड फिर जब मैं वहां से गुस्टर से निकला उसके बाद आपने क्या किया मैं अपने काम में बिजी हो गई थी क्या तो मैं पुलिस को ख़ब करने का खयाल नहीं है अब्जेक्शन मेलोड गॉलिड गॉलिजिन ओवर रूल्ड थैंक यू और चलिये पुलिस को चुड़िये क्या मेरे जाने के तुरंद बाद आपको ये नहीं सुझा कि आप अपने बॉस को फोन करके उन्हें बाउन करने की कुशिश करें कि मैं गुस्टे से निकला उन्हें मारने के लिए वो मैं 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 बहुत डर गई थी लेकिन अभी तो आपने का कि आप बिजी हो गई थी आम बेरी सॉरी मिस रोजी मुझे आपको बरी अदालत में जूटा थाबित करना पड़ा अब्जेक्शन मेलॉर्ड कमांडर ये कहकर जूरी को गुम्रा करने की कोशिश कर रहे हैं कि मिस रोजी ने जूट बोला लेकिन इनकी बातों से तो यही थाबित होता है और मैं इसलिए इनसे माफी भी मांग रहा हूँ यूर अनर प्लीज ड़ कमांडर शुट बिवन इस्टा खंगानी कुछ गल्तियां में ओवर्लुक कर रहा हूँ लेकिन आइम वार्निंग यू प्लीज डोंट टेक मी और इसकॉर्ट फोर ग्रांटेट अगली बार अगर आपने मेरी अदालत में ऐसा कोई स्टंट किया ना तो आइविल होल्ड यू इन कंटेम्ट अब सुर्यों यू ना जोरी कमांडर के आखरी लाइन डिस्रिकार्ट करेगी हमारे अगले गवाह है सब इंस्पेक्टर पाटिल जो इस के इन्वेस्टिगेटिटिंग आफिसर है लेकिन रेकॉर्ड में लिखा है कि इस केस के आयो सीनियर इंस्पेक्टर विंसेंट लोबो हैं वेर इसी सर्व आर्जंट दिल्ली गये वह है आप अपॉट्मेंट मिला कल दोपर यह तेरा प्लान मेरी समझ में नियारा रिलाक्स पर जानता है ना कितना बड़ आदमी है कितना कनेक्टेड कुछ लोचा हो तो आपन दोनों का प्रांसपर अंडवान निकोबार हो जाएगा नहीं होगा तो अपना मुझ बंद रखना बाकि मैं सभाल लोगा अब मैं विक्ने स्टैंड में इस घटना के चश्मदीद गवा भाना भाई वारली को बुलाना चाहता हूँ भाना भाई 27 अपरेल की सुभे सुभे क्या हुआ था सुभा तक्रिबंद दस बजे घर की गंटी बजी विक्रम है फिर आगे क्या हुआ कुछ देर के बाद जब मैं बाबा के कमरे के अंदर गया तो बैने देखा कमांडर साहिम ने मद्दुक्तान रखी सी और मेरे सामने ही बाबा को तीन गोली मार दी आपके सामने जी हाँ साहिब मेरे सामने ही बाबा को तीन गोली मार दी फिर आपने क्या किया? मैंने इन से पूछा, ये क्या कर दिया आपने? और उनका जवाब क्या था? उन्होंने कहा, उसके मेरी बीवी के साथ गलत सबन थे, इसलिए मैंने उसे मार दिया म, मैंने ठीक से सुना नहीं, क्या आप फिर से दोराएंगे, उन्होंने क्या कहा, उन्होंने कहा, उन्होंने कहा, उसके मेरी बीवी के साथ गलत सबन थे, इसलिए मैंने उसे मार दिया, मार दिया, मार दिया, I have no further questions, Your Honor, Rostam Pavari, Your Witness, बना भाई, आप यकीन के साथ कह सकते हो कि आपने मुझे देखा था गोली चलाते हुए, जी साय, क्यों आपको याद नहीं, आपने मेरे सामने बाबा पर तीन गोली चलाई थी, बना भाई, मैं फिर से आप से पूछता हूँ कि आपने मुझे देखा यू बंदुगतान कर व अच्छाँ के विटनेस अच्छी तरह से जानता है कि अदालत में जूटी गवाई देने का क्या नतीजा हो सकता है I'm sorry, Your Honor. बना भाई, जब आप कमरे में आए विक्रम के, तो उस कमरे का हल कहता? कमरा तो पुरा तःष नहश था. आपने नाशा किया? Irrelevant question, Your Honor. वैसे आप नाश्ते में रोज क्या खाते हैं? भाकरी, वड़ा पाउ या पोहे? आप वेजिटेरिने शाक कहारी हैं? जी. उस दिन आपने नाश्ते में क्या खाया था? अब मुझे यादें लेकिन इसमें से ही कुछ होगा. आप उस कमरे में आए क्यों थे? वो बाबा से पूछने आया था कि वो नाश्ता में क्या खाएंगे? जी आणर, इन तस्वीरों के मताबक किचिन में अल्रेडी सॉसेज, ओमलेट और टोस्स तयार थे, जो विक्रम मकीजा का नाश्ता था. और इनकी गवाई के मताबिक, घर में कोई नहीं था, सिवा इन दोनों थे. अब भणा भाई, ये मत कहना कि उस रोज से आप नौनवेच शुरू करने वाले थे. अब भाई, मुझे माव कर दो, साइब, मुझे माव कर दो, ये घंगानी साइब ने मुझे जूट बोलने को कहा था. मैं कि जूट मैं था, जब मैंने को लिके आवाद सुनी, और जैसे मैं भाऌ कि उपर आया, तो अगा, तो बाब भाद मुच उपरे ला था, और, कमानर साह था, मैं घर लेके कड़े थे, और ये माव कर ती कि अज़ए, मुझे माव कर दो, ज़ए मुझे उजए वादू कर आज की कारवाई यहीं खत्म होती है, Mr. Khangani, आप जारा मेरे चेंबर में आएंगे, आप जाला, प्रेस कंट्रोल कराओ दी, कितना मच्छर है, ओ बाबा, यह हवाला थे, हार्टेल ना है, तट, कैसा राज, जबर जस्त, कमांडर तो Khangani साप पर भारी पड़ गया, यह किसी इन मुझे न भीन में थमा दिया, अरजेंट कॉल करनी के लिए का आपको, खास इंफर मुरिशन है बोला, यहीज और यहीज जादा नहीं है, तब यहीज अधर देखना, पाँच रुपया, पाँच रुपया, पाँच रुपया, पाँच रुपया, रोजी, विक्रमकीच कि महर्मानी का शिकार पिछले साल उस ते कर पातकर वाया दा कहा जाते है कि वो बच्चा विक्रम मखी जग दा पड़िये हमारे स्पेशल अनिश्वेल निश्र में वोगी सबूत अंसरे इंपाच वर दई अनिश्रमें एक एक सीट मिलेगी देख सुरी आगी है भागी दल दी पेपर पॉरण गीडिक. किसार साथ लिखाए कि वो बच्चा भी कम का था क्या है रच बिली मोरी आदालत में मौजूद है यह सिर अनर मैंने कल आपको वाउन किया था फिर भी आपने इस केस की विटनेस मिस्स रोजी के गर्बपाद के बारे में लिखा और उसकी मेडिकल रिपोर्ट भी चापी सर मेरा फर्ज है सर्चाई को पबलिक के सामने लाना है फर्ज जी आई सी और आपने अपने अख़बार की कापी जूरी मेंबर्स को फ्री में बाटी मुझे लगा बैठे बैठे बोर हो जाएंगे तो कुछ पढ़ ले मिस्टर बिली मोरिया जी सर मैं आज आपको सौर रुपे का जुर्माना और एक दिन की जेल की सजा सोनाता हूं चल दो चल दो चल दो सब्सक्राइब जूरी मेंबर्स आप उस अख़बार की सारी बातों को नजर अंदास करेंगे योर आनर अदालत की अगली गवाह हैं जमना बाई पता है मेरे को जमना बाई क्या यह सच है कि आप पिछले तीन साल से कमांडर पाउरी के घर में काम करती हैं और महां रहती भी हैं जी हां क्या बताएंगी 27 अप्रैल को घर में क्या हुआ था मेरे घर में क्या हुआ मुझे कैसे मालूम तभी मैं बंबई में थी ना साइलन्स मेरा मतलब है कमांडर पाउरी के घर में ओ इस घर में तो ऐसा बोलो ना सुभा सुभा मैडम आई और साब से बात की और साब चले गए सुभे सुभे मैडम आई आई मतलब दो दिन से घर पे नहीं थी न वो और आपके कमांडर साब वो घर में थे वो अगले दिन दर्या से आये थे अच्छा तो उन्होंने पूछा नहीं कि मेम साब किसके साथ गई है वो कभी ऐसा पूछते नहीं है फिर उन्होंने क्या किया फिर वो अंदर गये कबाट खोला चिटिया निकाली कुछ पड़ी और बाहरा के विस्की पिया आपको कैसे मालूम कि वो विस्की थी साब कभी कभी मैं भी उसमें से पी लेती हूँ इस प्रेम तोड़ दी योरानर इस बात को नोट किया जाए कि फ्रेम तोड़ा अब सौरी योरानर जम्ला भाई आपको क्या लगता है उन्होंने ऐसा क्यूं किया तो आप क्या करते अगर आपको पता चल गया कि आपकी बीवी दो रातों से किसी गहर मर्द के साथ घर से बाहर है बोलो साइलन्स और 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 जर्ना बई यह मुकदमा मेरी खिलाफ नहीं है तुम्हारे सहाब के खिलाफ है क्या तुम्हें मालूम है वो मर्द कौन था विक्रम मखी जा इतना घुमा फिरा के पूछने की क्या जरूरत थी सीधा सीधा पूछते थे ना देखो सब मैं तुम्हारे जैसे पड़ी लिखी नहीं हूं अनपड़ गवार हूं लेकिन इतना जानती हूं कि कोई फोजी आदमी अपने मुल्की सेवा में घर से बाहर रहे तभी उसकी बीवी को कोई अपने घर में लेके जाए वो अदमी को जीने का अधिकार नहीं है अगर हमा सब्सक्राइब करें अगर आपको पता चल जाए कि आपकी बीवी इस वकील के साथ सो रहे तो आप क्या करोगे अध्याल कया थाप्स? जिए यह को विक्रम और उसकी लाइश्चाल से काफिए थी, और विक्रम के रवय्य क्या था? विक्रम एक मर्द था, और जब कोई भी औरत बार बार किसी मर्द को इशारा दे, तो जाहरे हुआ तो आपका कहना है कि सिंथिया ने संबंध बनाने की पहल की थी Of course I have no further questions, Your Honor Commander Pavri, your witness, please My Lord, मैं विस्पृति को बाद में क्रॉस एक्जामिन करना चाहूँगा Thank you Your Honor, हमारी अगली गवाह है, Mrs. Cynthia Pauri Mrs. Pauri आपके विक्रम मकीजा के साथ, नाजाएच संबंध थे, या नहीं G G क्वार्ण पावरी, और विपन्स प्राइब प्राइब प्राइब। थोड़ी दिर पहरे प्रीटी ने कहा कि आपने विक्रम के साथ संबंद बनानी की पहल की, क्या ये बात सच है? नहीं, पहल विक्रम ने की ती, और सुझोग ऐसे थे कि ऐसा हो गया। वो कौन से संजोग थे जिनमें आपने विक्रम से संबंद बनाएं। प्राइब। स्संया सतर प्राइब। एंड है कर दो एंड दोग है विक्रम ने मुझे ख़त लिखे, तोफे बीजे, लेकिन ने विक्रम के साथ ये रिष्टाव कद़ने का वेसला ले लिया था क्या इसलिए कि मैं वापस दाने वाला था? नहीं, मैं तुम से ये बात चिपाने बानी नहीं थी मुझे पुरा हैसास था कि मैंने जो किया वो कर दा अब्जेक्शन में लॉड मैं सोची रहा थे कि आपकी तबियत ठीक है कि नहीं सस्टेंड सत्पाइस एपरिल को जब आप घर लोटी तो आपके सर पे चोट लगी थी कि अधालत को बताएंगी क्या हुआ था कि अधालत को बताएंगी क्या हुआ था कभी नहीं मिलूंगी और अच्छा होगा कि तुम भी आज के बाद मुझे कभी कॉंटाक्ट ना करो ठीक है तो रुस्तम को हमारे बारे में तुम बताओगी या मैं बताओगी या मैं बताओगी ये मजाक नहीं है मेरी जान तुम ही क्या लगा था मैं तुम्हारा दीवाना हो गया हूँ इसलिए अरिश्टा बनाया गलत मैं तुम्हारे उस फौजी से बदला लेना चाहता था एक बार उसने मुझे अपनी यूनिफॉर्म का पावर दिखा था और अब मैंने पैसे का पावर दिखा था और तुम्हे यहां तक लेयर इस इस रियल पावर स्वीटार्ट इस गलत तेमी में मत रहना लाग खोशिश कर लो चाहे जतना पैसे कमालो तुम्हारे जैसा घटिया आत्मी मेरे रुस्तम के एक बाल बराबर बनेपन भाई का यू लुसी पीस फिशिट यूचог पख्यूआ यूआँ यूँआँ यूपूआँ यूँआए यूआँ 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 म्हार जो आपके साथ हुआ, क्या उसके लिए आप विक्रम को कसुर्वा ठहराती हैं? नहीं, सिफ अपने आपको, मुझे तुवारा भरुसा नहीं तोडना चाहिए था जो हुआ, क्या उसके लिए आपको पश्तावा है? अबच्छिन मेलोर, इस एरेलेवन तो चेस अवरूल अबच्छिन मेलोर, इस एरेलेवन तो चेस अवरूल मैं लॉर्ड, मैं अब मिस्स प्रीटी मकीजा का क्रॉस एक्जामिनेशन करना चाहूंगा. मिस्स प्रीटी, क्या विक्रम अपने साथ हमेशा पिस्टॉल कैरी करता था? उसके पास लाइसेंस पिस्टॉल तो थी, बट वो से कहा कहा कैरी करता था, वो मुझे नहीं मालूँ. आप इस बात से तो वाकिफ होंगी की गुस्सा उससे बहुत जल्दी आता था, वो छोटी-छोटी बात पे पिस्टॉल निकाल लेता था, am I right? नॉट ट्रू एट आल. आपके भाई की है या नहीं? प्लीज. अब मिस प्रीती, क्या आप जोर से चिट्टी पड़ेंगी? प्लीज. मेरी प्यारी सिंथिया. मिस प्रीती, जोर से सब को सुनाई देना चाहिए. मैं तुम्हें लंडन में पली बड़ी मॉडर्ण ख्यालात वाली लड़की समझता था. मुझे नहीं लगता है कि तुम्हें बिल्कुल भी गिल्टी फील करना चाहिए. रुस्तम महीने दरिया में निकालता है. फॉरें पोच चाता है. वो वहां मज़े कर लेता है. ये बात मुझे मालूम है. अब ये वाली पढ़ियेगा. और यहां से पढ़िये. तुम खामका डर रही हो. गोएड़ एक और भी एक मर्द की तरह बिना गिल्टी फील किये, एक से ज़्यादा मर्दों के साथ संबंध रख सकती है. अब बाता है. तुम खामका बाता है. फिर से एक बार सोच ले. आई. प्लीस कम इन. तुमेश शिड के वेस्टी होम देपार्टमेंट. प्लीस को देखके कोई खोश हुआ है. बहुत अच्छी है. दो जाय भेजिए. जी साथ. आए मिस्टर लुगा. आए. प्लीस. यह सर्ण उसने विक्रम मकीजा को मारा उस दिन सुबा उसने मुझे यहां फोन किया था और यह सब बताया. लेकिन वो एक गलती कर पैठा. उसे यह नहीं पता था कि आपने खुद्धी के लिए है. आपने खुद्धी आपने खुद्धी आपने खुद्धी के लिए है. राइट फुली. थैंक यू सर. रुष्तम के बताया हुए अकाउंट में पांच करो ट्रांसफर हो गए है. मैडम एक दस बजी की बामे की रिकेट कीजे. सुरी सर, दस बजी की फ्लाइट पूरी फुल है. मैं आपको दोबजी की फ्लाइट में एकाउमडेट कर सकती हूँ. उटी. आपको नमाता हुआ तान पांच की बामे की बामे काउमडेट थे. पांच काउमडेट की बामे की घालाई. जाने, भापको दोश्राइए. रूचे बामे की आपको दोश्राइए. प्रोसिक्यूशन कमांडर रुस्तम पावरी से कुछ सवाल करना चाहती है, माई लॉर्ड कमांडर साहब जरा बताईए, जब आपको पता चला अपनी बीवी के नाजायच सम्मंधों के बारे में तब सबसे पहले आपके मन में क्या ख्याल है? यही की विक्रम का खून कर दो क्या यह सोच गलत नहीं है? मेरे हिसाब से नहीं है क्यों? आपका और दूसरों का नजरिया अलग है? मैं भारती नौसेना का एक आफिसर हूँ जहाँ आज भी अगर एक मिनिट लेट हो जाते हैं तो वो एक सीरिस ओफेंस कैलाया जाता है ऐसे मैं अपने ही दोस्त की बीवी के साथ अफेर करना अनपारड़निबल ओफेंस है और उससे भी बड़ा अपराद है किसी औरत पे हाथ उठाना जो दोनों गलतियां विक्रम ने की इसलिए विक्रम जिसे इनसान को जीने का कोई हक नहीं और इसलिए विक्रम मक्हीजा को आपने जान से मार दिया जी नहीं मैंने आपके सवाल का जवाब दिया है कि ऐसे आदमी को जीने का कोई हक नहीं लेकिन मेरा इरादा उसे मारने का नहीं था तो आपका इरादा क्या था मैं सिरफ उससे ये जानना चाहता था कि उसने मेरे साथ ऐसा क्यों किया और ये जानने के लिए आपने शिप्ट की आर्मरी से बंदूक विड्रॉ की याउनर यही थाबित करने के लिए मैं लेटनन बिस्ट को बुलाना चाहूंगा आप 27 एपरिल को आइनस मैसूर की आफिसर अफिसर अफ़ दे थे मैसूर की आर्मरी से एक पिस्टॉल निकाली है माइ राइट है अगर नवी चाहता तो क्या आक को या किसी को पता चले बगेर आर्मरी से यह पिस्टॉल विड्रॉ कर सकता था बिल्कूल कर सकते थे सर In fact, as the exo of the ship, आपके केबिन में चाबियों का एक सेट होता है. अगर आप चाहते, तो पिस्टल विड्डॉख करके, उसका इस्तमाल करके, उसे वापस भी रख देते, और किसी को पता भी नहीं चलता है. Silence, silence! Silence, silence, silence! Silence! बंदूख सिर्फ मैंने सेल्फ डिफेंस के लिए ली थी, क्योंकि विकरम बहुत ही जल्द अपना आपा खोबढ़ता था, और बात बात पर अपनी रिवॉल्वर निकाल लेता था. ये तो नई बात सुनने में आ रही है. जो आपने कहा उसका कोई सबूत है आपके पास. यही प्रूव करने के लिए मैं अब मिस्टर रंजीत दास को यहाँ बुलाना चाहूंगा. मिस्टर दास, आप क्या काम करते हैं? जी, अभी मैं विलिंग्डन जीम खाना में सिनियर वेटर हूँ. उससे पहले मैं CCA क्लब में बेरर था. क्या आप विक्रम मकीजा को जानते थे? जी, अच्छी तरह से. वो हमारे क्लब के रेगुलर मेंबर थे. पिछले साल जैनवरी में आपके साथ एक हादसा हुआ था. क्या आप अदालत को बताएंगे की वो हादसा क्या था? उस दिन विक्रम मकीजा आप, आप, आपकी पतनी और प्रीती मैडम, चारो कार्ड रूम में ब्रीज खेल रहे थे. तो लर्णन की सारी तईयरी हो गई? हाँ. हाँ. पैसा जृम होई का बाउच होई है क्यों हों? तुम गिस्किरी खेस्रावस में रूहल bipolar रुट्रूर युट रीजियता? थुमें के से मने? दुम्नी सारी खेलिश में रहे थे हे आप, राप में राप मायवाथ! तुर ओर used the मधेवे यानिकी आप के कहने के मुताबिक गलती से आपके हाथ से जूस舒ी किरम मखीजा योटों परір गिर गया Super और उनों ने अपनी बंदूब निकाल के तां ती यात क्लिट एए बन्रहू कि हुँ नेLC म्सट्रब से सिर्फ से एक सवाल पूछना चाहता हूं आपने अभी जो कुछ भी कहा उसका कमांडर साहब उनकी धर्म-पत्नी उनके सिवाए कोई भी और गवाह है जो इस बात से सहमत हो कि जैसा आपने कहा वैसी हुआ था मुझे इन से और कोई सवाल नहीं पूछना यह और आप जा सकते हैं एक मिनिट मिस्टर दास एक मिनिट मिस्टर दास क्या आप बताएंगे कि ऐसे बड़े-बड़े क्लब्स में जब ऐसा कोई हाथसा होता है तो क्लब वाले उसे कैसे टाकल करते हैं जी उसके लिए इंक्वेरी बैठती है और क्लब की कमिटी उस केस की बारी की से जाच करती है माई लॉर्ड उस हाथसे के बाद भी कमिटी बैठी थी ये क्लब्स पचास साल पुराने हैं और अपनी परंपराओं को बहुत ही सीरिस्ली लेते हैं उन्होंने इंक्वायरी कम्प्लीट होने तक विक्रम मकीजा की मेंबर्शिप को सस्पेंट कर दिया था और उसके माफी नामे और इंफ्रोंच के बाद ही कलब ने उसकी मेंबर्शिप को रिंस्टेंट किया यह कलब की मिनिट्स और मीटिंग फाइल्स हैं और यह है वो माफी नामे की कॉपी जिसमें विक्रम मकीजा ने साफ साफ कहा है कि वो गुस्से में अपनी रिवॉल्वर निकाल बैठे और उन्होंने कलब मैंजमेंट के मेंबर्स को आश्वासन भी दिया कि वो दुबारा ऐस हरकत कभी नहीं करेंगे इस माफी नामे और मिस्टर दास के कहने से यह बात साबित हो जाती है कि विक्रम छोटी-छोटी बात पे अपना आपाक हो बैठता था और बात-बात पे अपनी बंदूप निकाल लेता था क्योंकि मैंने उसका यह बिहेवियर पहले भी देखा था इसलिए मैंने भी अपनी पिस्तॉल साथ ले जाना ठीक समझा और उस रोज जब मैं विक्रम से बात करने गया है विक्रम क्या वात है कमांडर साब आथ सुबस हुआ ही क्या तुम सिंथिया से शादी करोगे वाट क्या मैं हरूस वारत से शादी करूँगा जिसके साथ मैं सोता हूं भी ये विक्रम ये मद भूल रुस्तम के तुमेरे घर में और अगर मैं चाहूं तो तो क्या कर लोगे का क्या है कर दो कर दो कि एा एक फतShहीं कि उसके हमाने कर दो कि अख बोक रंग दो यू नाज नेध मुझसे गोली चली है लेकिन माई लॉड सिर्फ सेल्फ डिफेंस के लिए कमांडर सहाव क्या सेल्फ डिफेंस में तीन गोलिया चलाना जरूरी था यह समझाने के लिए मुझे आपको कुछ दिखाना होगा मैं आए माई लॉड थैंक यू खंगाणी साब यह इंडियन नेवी बेसिक ट्रेनिंग मैनियोल है मैं इसका पेज नमर ट्वेटी फॉर खोलेंगी या क्लोस कॉंबेट सिट्यूएशन अब आप उसमें लिखे जो मेथर्ड हैं वो पढ़ेंगी नेवी कहती है पहले मारो जूर से मारो और मारते रहो अगर किसी ने आप पर बंदुक तांकर रखी है तो आप बिना संकोच गोली चला सकते हैं और गोलियां आप तीन तीन के बर्स्ट में चलाएंगे तांक यू बेरी मच माम माई लॉड जो मुझसे हुआ वो मेरी ट्रेनिंग की वज़े से एक रीफ्लेक्स आक्शन था किमीद पीपर कमांडर साहब आपके मन गढ़ंत कहानी के मुतारे आप में और विक्रम मखीजा में जड़प कुई जी तो इसका क्या कारण हो सकता है कि इतनी जड़प के बावजूद विक्रम मखीजा के बदन से टावल गिरा ही नहीं और पुलीस रिपॉर्ट का मुताबिक आपकी सफेद वर्दी पर एक दाग भी नहीं लगा खंगानी साब आप क्या कहना चाहते है कि मैं विक्रम के कमरे में गया अपने हाथों से उसके कमरे को तहस्नेस किया फिर अपनी पिस्टॉल निकाल कर मैंने विक्रम पे गोली चलाई फिर विक्रम की रिवालवर लेकर मैंने उसे कॉप करके उसके हाथ में रख दी और ये सब आपिस ले कह रहे हैं क्योंकि मेरी वर्दी पर दाग नहीं था और विक्रम का टौवल उत्रा नहीं था कमान खंगानी साब, हम थोड़े ही मिट्टी में कुछ दी लड़ रहे थे मेरी तरफ से और कोई विटनेस नहीं है याउनर I now rest my case, thank you Jury members, आपने भी दोनों पक्षों की दलीले सुनी Excuse me my lord मैं senior inspector Vincent Lobos, sir मेरे पास इस case के बारे में एक important information है जो मैं public prosecutor के साथ share करना चाहूँगा with your permission, sir Thank you Thank you Your Honor Inspector Lobos ने बहुत ही brilliant investigation करके ये evidence हासिल किया है मैं अदालत से दर्खास करूँगा कि इसे शामिल किया जाए क्या evidence है? जिस दिन रुस्तम ने विक्रम मखीजा का खून किया उस दिन उन्होंने GPO से डिली एक ट्रंक कॉल किया था जिसके बारे में उन्होंने जिकर नहीं किया और सब से छुपा के रखा क्योंकि वो कॉल डिफेंस सेक्रेटरी को किया गया था वो कॉल रिकॉर्ड हुआ था और वो रिकॉर्डिंग्ट हम अदालत में पेश करना चाहते हैं धन्मणर पावभरी यस यहॉर्ण अबच्छीन? यहुआ नहीं कर दिए कि लिसन मुझे मालोब तुम लिओ वोल किया। मैं विैकर्म से कहता हूं कि तुम से मिले और यह यह मैंडिर साॉड होट Speech हुआ निफ विल्दे चाना हूं और मैं एसे छोडों मेने सालिनन्श सालिंश सालिंश कमssäंडर पाकंडर है क्या आप मानते हैं कि यह आवाज आपकी है जी हाँ अब और क्या साबिट करना बाकी रह गया योर अनर कमांडर पावरी घर गए उन्हें पता चला कि उनकी बीवी का अफैर विकरम मखीजा के साथ था फिर वो अपनी शिप गए आर्मरी से पिस्तॉल निका ली और जीपियों से डिफेंस सेक्रेटरी केजी बख्षी को फोन पर कहा कि मैं उसे छोड़ूंगा नहीं यह कहकर वो विकरम मखीजा के घर गए और उन्हें बेहरे मी से तीन गोलियां मार दी यह कोई heat of the moment का हाथसा नहीं है दिस इस अ क्लिर केस और प्री डिटर्मेंट मर्डर कमांडर पावरी इस एविडेंस पर आपको कुछ कमेंट करना है माई लॉर्ड मैं खंगानी साब से यह पूछना चाहूंगा कि किस डिक्स्टनरी में यह लिखा है कि मैं उसे छोड़ूंगा नहीं का मतलब होता है मैं उसे मार दूँगा कमांडर पावरी इसे शब्दों का खेल बनाकर एक्स्क्यूस देने की कोशिश मत कीजिए जिस संदर में आपने इन शब्दों का इस्तमाल किया है और उसके बाद जो घटना हुई है उससे ये साबित होता है कि यहां मैं उसे छोड़ूंगा नहीं का क्या मतलब निकलता है कमांडर पावरी आपने प्लान करके ठंडे कलेजे से विकरम मखीजा का खून किया है अडमिजेट I finally rest my case, Your Honor कमांडर पावरी आपको कोई closing statement देना है नहीं, Your Honor मुझे जो कहना था मैं कह चुका हूँ I too, rest my case Thank you Silence, please Jury members आपने दोनों पक्षों की दलीलें सुनी उनके सारे गवा और सबूत देखे अब आपको फैसला करना है याद रहे फैसला बहुमत से होना चाहिए इसके लिए आप पर समय की कोई पावंदी नहीं होगी जूरी का जो भी फैसला होगा कल सुनाया जाएगा अला, अरे जूपना नी कहीं भी केस जूरी के पास कया मुझे जूरी फोर परसंट सिलेक करने के लिए आप सब का शुक्रिया दलीले शुरू करने से पेले हमें एक इनफॉर्मल वोट ले लेते हैं जी आप से शुरू करते हैं अफकोर्स नॉट गिल्टी वेर इस दाउट अफकोर्स गिल्टी डेफिनेटली नॉट गिल्टी नॉट गिल्टी पता नहीं गिल्टी में, नौट गल्टी गल्टी साहएं इवन इम नॉट शूर तीन मेंबर्स का कहना है कि कमांडर पाओरी इंगल्टी है जार मेंबर्स कह रहे है कि he's not guilty और दो लोग अभी भी अंडीसइडीड है तो, लेस्ट सुर्ठ गर्डिस्कृर्षन वेर गविक्षिन है अगर फून कीता भी है, तेहीज एन अनुरेबल मुर्डरर, वा त्रीला मुर्डरर, मैंने अपना वो डिसाइड कर लिया है, गिल्टी, यस! अगर उसे मटर कर नहीं होता, तो कहीं भी पुला के मार देता, आप समझ रहे होता है, आप क्या, जग्रा बन करो, खना साथ सही बोल रहे है, I change my vote to not guilty. क्या बात है, कमाडर साथ? नेन नहीं आरही? आपको भी तो नहीं आरही है, एक एक बाजी हो जाए. नहीं कमाडर साथ, जैसा कि आप समझ चुके होंगे, मुझे हारने का कोई शॉप नहीं है, उस रोज आपने मुझे शत्राज में हराया, आजा दालत में मैंने हिसाब बराबर कर दिया। कमांडर ये बाजी आप हार चुके है। बस एक अफसोस जरूर हैगा कि सच क्या था वो आपके मुझे नहीं सुन पाया। मेरी वज़े से आपको कोई अफसोस हो, ये बात तो बहुत गलत है लोबो साब। आपको देख के ऐसा लगता नहीं कि आप अपनी जीत से ज़्यादा खुश हैं। और आपकी नीन दिसले उड़ी हुई है क्योंकि आपको पता है कहीं न कहीं, कुछ न कुछ तो गलत हो रहा है। लेट मी हेल्प यू। लोबो साब, ये कहानी एक साल पहले शुरू हुई। विकरम के नेवी में बहुत सारे कांटाक्स थे। और जिस दिन उसे पता चला कि इंग्लेंड में एक 15 साल पुराना एक्राफ्ट कैरियर यूहीं अधूरा पड़ा हुआ है। तब उसने मेरे सीनियर रियर एड्मिरल कामत के साथ मिलकर एक प्लान बनाया। और मेरी पोस्टिंग लंडन में करवा दी। और जब मैंने एक्राफ्ट कैरियर का इंस्पेक्शन किया। तो वो एक्राफ्ट कैरियर हमें आदे दाम पे मिल एक बार इंडिया आ जाए फिर हम वो सारे चेंजिस कर देंगे जो तुम रेक्रमेंट कर रहे हो। ना विक्रम इस या ये तुमें समझाएगा। रिलाक्स। वान स्कॉच प्लीज तुम बहुत ही माबूली है। अब तुझसे क्या चुपाना ह। पाँच करोड। रुस्तम सोच लो रुस्तम तुम बहुत ही माबूली है। बेरे पास और भी तरीके हैं। प्रूर गई प्रूर गई प्रूर गई प्रूर पास बात को उपर पुचाने का फैसला लिया। क्योंकि इस कैम में रियर एड्मिरल कामत इन्मॉल था। इसले मैं सीधे डिफेंस सेकेटरी बख्षी को मिलने गया। जो अन दिनों लंडन में ही थे। आरुस्तम तो बताओ क्या जुन बात थी। तुमने ये बात अपने सुपीर्यर को बताई जी सर्थ। मैंने रियर एड्मिरल कामत को ये बात बताई थी। इस दील में वो भी विक्रम के साथ शामिल है। इन फाक्ट उन्होंने मुझे दस लाग रुपे ब्राइब बी ओफर की। जस दो टूद लाइए। दस लाग? जी हाँ. इसलिए मैंने सोचा कि ये बात मैं आपको डिरेक्ट लिया के बताऊ। ये विक्रम भी देवगूफ है। आमी ही शूट रियला इसकी करूनों का खेल है। उसे कम से कम तुम्हे बीस लाग ओफर करने चाहिए थे। बट डूंट वरे। मैं उससे बात करता हूँ। मैं तुम्हें बीस लाग दिलवाँगा। प्रेस्ट शॉट। और जब मैं नहीं माना तो रातो रात मेरा ट्रांसफर करवा दिया। और इससे पहले मैं उनके खिलाफ कोई आक्शन प्रपोस करता। उन्होंने मेरी पोस्टिंग आइनस मैसूर में करवा दी। जो छे मैने के लिए बाहर जा रहा था। विकरम ने मुझसे बदला लेने के लिए सिंथ्या का इस्तमाल किया। और यही मेरी हार थी लोबो साहब। जो इनसान देश की इफाज़त की बात करता है वो अपना घर भी नहीं बचा पाया। सिंथिया की कोई गलती नहीं थी। एक तरफ मेरी जाती जिन्दगी थी और दूसरी तरफ था एरग्राफ कैरियर का स्कैम। और यहां प्लाइब एवरीटिंग। सर मैं आपसे कुछ... सर मैं आपसे कुछ... मुझे मालूम है तुमने क्यों फोन किया। मैं विक्रम से पैता हूँ कि तुमसे मिले और यह... यह मैटर सौट आप करें। मिलने तो मैं उसे जा रहा हूँ और मैं उसे छोड़ूँगा नहीं। और एक अर बात... लंड़न एकराफ केरियर की रिपोर्ट की डॉक्यमेंट कॉपी मेरे पास है... जो प्रूफ कर देंगे कि एकराफ केरियर कितना सड़ा हुआ है... और हमारे देश कैस से कितना बड़ा नुकसान हो रहा है... अब देखता हूँ... आप लोग कैसे बच्चते हैं... रुस्तम डॉन्ट बी फुलिश। आप लड़ी एक्सपोस्यों। मैं तुम्हे पहले भी कह जो... मिलने तुम्हें से जा रहा हुआ। बस मुझे ये नहीं पता था... कि मेरा कॉल रेकॉर्ड होगा... और बक्षी उस कॉल को अदालत में आदा सुनाकर... मेरे ही खिलाफ इस्तमाल करेगा... मैं विक्रम के घर पहुँचा तू। क्या बाद है कमंडर साहब। अज सुभा सुभाई। लगता है आपकी धरम पतनी ने खूब चम... लगता है फिर आपने अदालक में बक्षी और कामन को एक्सपोज क्यों नहीं किया सिविलियन्स का नेवी से भरोसा नहीं उटना चाहिए लोबोसा और हमारे कुछ करप्ट आफिसर्स की वज़े से पूरी नेवी बदनाम हो और हमारे मुलक के सिक्यूरिटी कॉंप्रमाइस हो ये मैंने ही चाहता था और आपके पास एरक्राफ करियर के रिपोर्ट की जो कॉपी थी मेरे पास रिपोर्ट की कोई कॉपी नहीं थी इट वाज बलफ मेरा मक्सद सिर्फ यही था कि वो सड़ाओ जहाज उस हालत में किसी भी कीमत पर हमारे देश में नहीं आए इंडियन नेवी में एक्राफ केरियर ज़रूर आएगा लेकिन जो चेंजिस मैंने कहें हैं वो करने के बाद कमांडर साब कल जब जूरी आपको दोशी ठराएगी तो नहीं लो बो साब I will walk tomorrow यह जूरी कल मेरा साथ देगी इतना यकीन किसे आपको आप यहां जो बैठे हैं लो बुसरा आप यह जूरी और बाहर पबलिक सब यह जानते तो हैं कि मैं गलत हूपर साथ-साथ यह भी मानते हैं कि मुझे सजा नहीं मिलनी चाहिए Vikram डिसरफ ड़ी यह जानते हैं यह जानते हैं यह जानते हैं येस, जी, ठीक है, लट इस इंफर्म थे कोट येस, बाल कोट क्या जूरी का फैसला बहुमत से है जी हाँ जूरीन कमांडर रुस्तम पावरी को विक्रम मकीजा की कतल के लिए आठ एक के बहुमत से निर्दोश पाया थे लाँ प्राइब बहुमत से थाजिए कि लिएर आपनाव कि लिए पावरी के लिए कि लिए निए कि लिए कि लिए प्रिटी, प्रिटी, दोन्ट वरी, हम हाई कोट में अपील करेंगे डेफिनेटली, पर मुझे तुम्हारी जरूरत नहीं ताला ताला अपला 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 गडी जार्दा, ताला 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 झाला